लेटेस्ट अपडेट्स के लिए अल्ट्रा चैनल्स को सब्सक्राइब करें और डेल आइटिन को प्रेस करें महा विद्या महा माया महा मेजा महा स्मृतिह महा मोहाच भगवती माजीव दानी महेश्वरी महा जखर यालोस करें कर दो करें कर दोखर आइब इसे अर्फाइब कर दोक्रा मुद्स कर दोक्राइब कर दोग्र लार यार कर दोखर व्यंग हुआ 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 है राम करे तूत जाए रेल गाड़ी मेरे साजन को जो ना लाए साजन को जो ना लाए देडा हुआ है कि ones साथ ननो करिया की कारण बेपर भी बड़ बेसे काही हम का छोड़ के रस्ता निहार ये कजरार मेना है नना अमरे दस दस का रोड़ के बेदर देने कदर न जामी देने फिरू गलियों में धुखाई रांकर तूत जाए जेलगारी मेरे साजन कुछ ना लाई साजन दाए खाए देया काहे जुवनी आई दियाई राम करे तूट जाए बेलगारी मेरे साजन को जो ना लाई जाए बेलगारी मेरे टीक, जाए बेलगारी मेरे पर उना लाई साजन बिल हम तो है अकेले जुर्म में ना सुनी है सारे गलिया लाख लगे चापाडों पे मेले सौसो ताने तेरे है सक्या दुनिया कहे गम को सादाई लाव करे कूट जाय लेल अलारी मेर कुछ ना लाई साजन बिल हम धुक्षिया पहे ज़गानी आई रहा अलारी लाव करे कूट जाय लेल अलारी मेर का जुझ ना लाई बन करो या याशी इन से घबराने की कोई जरूत ने है बड़े शरीफ आदमी है बिल्कुल ठीक कहा तू ने कमजर्फ और कविना तो तू है जो मेरी इमानदारी और सच्चाय की कमाई हुई दौलत को इस तरह याशी में उड़ा रहा है तो मैं और चमनलाल आपके बिजनिस पार्टनर्स हैं अपने हिस्से की दौलत हम जिस तरह चाहें उड़ा सकते हैं क्यों चमनलाल बिल्कुल ठीक बलती तो मेरी है कि मैंने तुम दोनों को अपने बराबरी का दर्जा दिया है और तुम लोगों ने उसका फाइदा उठाकर सिमेट की बोरियों में राक और नकली दौवाईया बनाकर क्रोर रुपया कमाया है लेकिन आज मैं अपने आपको तुम दोनों के नाजायस कारोबार से अलब करता हूँ मुझे अभी और इसी वक्त अपना हिस्सा चाहिए अब जब आप फैसला कर ही चुके हैं तो ठीक है लेकिन इससे पहले मैं एक सौधा ने इप्ता लिए हैं मुनी बाई जी हुज़ूर क्या उमर है इस कयामत की पुढ़ापे की उमर होती है जवानी की तो खड़िया होती है आज से हमने इसकी जवानी के दस साल खरीद लिए हाँ आत्माराम जी इस दुनिया में हर आदमी अपना नसीब लेकर पैदा होता है लेकिन दौलत किसी किसी के मुकदर में होती है कल को आपको अफसोस ना होके आपने अपने चंद आदर्शोर से धंतों के लिए करोड़ों की दौलत और अपने मुकदर को ठोकर माँ तोच आत्माराम को अपनी शराफत और इजट करोणों से ज्यादा प्यारी है मुझे बस मेरा हिसाब चाहिए रिलाक्स रिलाक्स जैसी आपकी मर्सि जम्नादाश जी इनका हिसाब किताब कर दीजे प्लीज अरे कैसी बात कर रहे हैं आप बाबु भाई बला कोई मंदिर जाते व पच्छीस लाग का चेक बना देता हूं लेकर अलग हो जाइए और हाँ अगर नाप तोल के हिसाब किताब करना चाहते हैं तो फिर कल सुबा अफिस आमना होगा मुझे जेता हूँ है फोरी कि इनके नापके 25 लाग चेक बना है लोगिंगे ने से पहले इनके पार्टनर्शिप से अलग होने के कागजात पर रसाइन लेना बहुत जरूरी है जैसी बाते कर रों जम्ना दाची है इनका नाम आत्मा राम है आत्मा राम वाह हम इनकी आत्म तुम कल सुबा काज़ाते ने फिजवा जाना दस्तखत कर देंगे, क्यों अत्माना चीक है? यह लिजे, यह लिजे, यह लिजे 25 लाख थेंगे, गुड लक्सी हेलो भी नहीं किया आत्मरामने यह आप क्या कह रहे है भाई साफ? रुप्या उनके गब्जूरी ज़रूर है लेकि उसे पाने के लिए वो कोई पाप का रास्ता अपनाएगी यह बेने कभी सोचा ही नहीं था ऐसा ही हो रहा है बहन जी और उसे इस गलत रास्ते पर चलने से सिर्फ आप रोख सकती है मैं तो भाई साफ आपके सिवा किसी और पार्टनर को नहीं चानती और नहीं उन्हें मुझे कभी बताया कि कि लोगों के साथ कैसा कारववार कर रही है फिर आप ही बताईए मैं क्या करूँ देखे बेन जी आप चमनलाव को समझाईए कि जुर्म के पेड़ से सिर्फ सजा के फल उखते हैं जिनसे वो आपका और आपके बच्चे का भविश्य बरबाद न करें अच्छा अब मुझे आग्या दीजिए बेवकुफ की नसियत मैं निमान दा मैं कोई गलत काम नहीं कर रहा हूं अपने बीवी बच्चों के लिए दौलत कमाना कोई जुर्म या गुना नहीं गुना है अगर वह दौलत बाज़ा इस तरीकों से कबाई गई हूं देवकी जो लोग शराफत और इमानदारी के रस्ते पर चलते हैं करीबी उनके घर में होती है और बच्चे सड़कों पता है अखिर अखिर मैं ये सब किस के लिए कर रहा हूं तुम्हारे और अपने बेटे के लिए ही ना मैं अपने बेटे को उस रोटी के मूह नहीं लगने दूगी जो रोटी पाप के आटी से परे हूं और गुणाओं की भटी में पकी हो अगर आप गुणाओं का रास्ता नहीं छोड़ेगी तो मजबूरान मुझे इस घर की तहली छोड़ी होगी मैं इतना बेवकूब नहीं हूं कि तुम्हारे खुशी के खादेर करोडों की दौलत को ठोकर मारना ठीक तो आप अपनी जित के साथ रहे और मैं अपने असूरों के साथ इससे कहां ले जारी हो इस बाप के दलदल सी दूर मेरा बेटा मेरे साथ रहेगा पगल हो गई हो क्या अपनी जित के खादेर इसका भविश्य बरबात करोगी कहां रखोगी क्या खिलाओगी इसे धीक मंगवाओगी या जूते पॉलिश करवाओगी और जब लोग पूछेंगे कि इसका बाप कहा है तो क्या कहो है मर गया इसका बाप पर गया अगर इसे एक सच्चा इंसान बनाने के लिए मुझे उस चूट का सहरा भी लेना पड़ा तो मैं पीछे नहीं हटोगी कहिए भेंजी भाई सब तीलनाची है वो तो कब कर यह मकान बेचकर चलेगा भेंजी कहां कुछ पता नहीं यह क्या है यह वो कागजात है जिस पर लिखा है कि तुम अपनी मर्दी से मेरे कारोबार से अलग हो रहे हैं इसके बदले में मैं तुम्हें तीस लाक रुपे का चेक दे रहा हूँ इसके बाद तुम्हारा और हमारा कोई कारोबारी रिष्टा नहीं रहेगा दस्तखत करो और उठाओ यह चेक मजाग अच्छे कर ले तुम्हाओ है यह मजाग नहीं हकीकत है चमलाब उठाओ इस चेक को और दस्तखत करो इन कागजात पर तुमने मुझे आत्माराम समझ रखाए क्या जो करोड़ों के हिस्से के बदले मुठी बरनोट लेकर अलग हो जाओंगा आत्माराम तो फिर भी अकल मन था चमलाल लेकिन तु तो वो बेवकूफ है तो यह भी नहीं जानता कि शराब खतम हो जाने पे बोतल जवानी खतम हो जाने पे दवाइफ और काम खतम हो जाने पे पार्टनर्स को बाबु भाई ठोकर मारके फेक देता है यह जमनलाल ठीक है ना? बिल्कुल ठीक मैं तो फिर भी तुझे तीस लाख रुपे दे रहा हूँ साइन कर उठा ये चेक और चलता बन चल अगर मैं इंकार कर दू तो इंकार कर दू तो तो फिर शहर के किसी कटर में पुलिस को तुम्हारी लाश मिलेगी जिसमें छे सुराख होंगे क्यों बेकार का पंगा ले रहे हो यार भागते भूत की लंगोटी काफी है जो दे रहा है ना लेकर भागो ठीक है मैं सौधा करने को तयार हूँ यह उइना बाद तो लाइट देना जबना बाव भाई बाव भाई अरे यह क्या क्या तुमने खोन कर दिया बाव भाई का नवकर ने तुम्हे देख लिया तुम्हे यह शहर छोड़कर भाग जाओ बागे सब मैं देख लेगता हूँ जाओ जाओ देखा जमनादास इसे कहते हैं दिमाग का खेल नहींग लगे न फिटकरी रंग भी चोखा है अब चमनलाल के पीछे इतनी नकली पुलिस लगा दो कि वो यह शहर ही नहीं बलकि मुल्क छोड़ने पे मजबूर हो जाए क्यों ठीक है न ठीक विल्कूर ठीक लेकिन तुम्हे खुंकर नहीं क्या जरूती भाई कि उस धोकेबास को उसके किये की सजा मिलनी जरूरी थे पुलीस मेरे पीछे पड़ी हुई है ए तुम ही हो जो मुझे इस मुसीबत से बचा सकते हो कैसी बैते करते हो मैं तुम्हें कैसे बचा सकता हूँ कारूं आज नहीं तुकार यह तुम्हें जरूर पकड़ेगा इसलिए यह मुल्क आज ही रात को छोड़कर मैं भागना चाहता हूँ लेकिन.. लेकिन मेरे पास एक फूटी कवडी भी नहीं है अच्छे तुम बैठो मैं भी आता हूँ जमिलन आँ देखो इस वाक्त दुपए तो मेरे पास एती ही यह यह कुछ मेरी वीवी के सोने के जिरवर है देलो देलो इने सोना तो किसी भी मुल्क में बिख सकता है आत्माराम बावु भाई कितना ही कमीन आत्मी क्यों नहीं लेकिन एक बात उसने बिलकुल सच कही थी के राम तुम्हारी आत्मा में बसे हूँ इस शहर की जमीन छोडने से पहले एक कश्ट मैं तुम्हें और देना चाहता हाँ हाँ बूलो हो सके तो मेरे बीवी बच्चे को तलाश करना जो ना जाने इस दुल्या के भीर भी कहां खो गया है कर दो हो तो बुम्हें हो पुम्हें चाहता हाँ किस्ताय खग्चे को ब्हुत जाना है बाइता है कर दो दो और डरा ड्राप, ज ज दूजसाट ए। हुआ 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 है कमाल का लेखा के रवी ब्रमा आप तक सावर नौवल लिखे हैं और सभी एक सुबड करें जासुदी नौवल होगा बेताज बाश्या है अजीब राइटर है अपनी तस्षीर तक है इस अपना पसंद नहीं करता देखने में क्या मलूग कैसा लगता होगा तस्षीर तर छोड आपका बहुत बहुत शुक्रिया रोई साहर नमस्ते कलम की तलवार से जिन्दगी और मौत का खेल खेलना आपका शौक रहा है लेकिन आज मौत को इतने करीब पाकर आपको कैसा महसूस हो रहा है मिस्टर रवी वर्मा जिन्दगी हसीन है ये तो मालूम है लेकिन मौत इतनी खुपसरत होगी आज पता चला आपके ये खुबसूरत शब्द मेरा इरादा नहीं बदल सकते हैं इरादा बदलेगा अभी नहीं बड़ा बदकिस्मत होगा वो कमख्त जो आपके हाथों मिलने से इंकार करें शब्दों से खेलना आपका पेशा है मिस्टर रवी वर्मा आपके नौवलों के नौकर भी ब मिलने की कोशिश कर रही हूँ और वो मुझे आपसे मिलने ही नहीं देता भला ये भी कोई तरीका है किसी शरीफ लड़की से बात करने का बिल्कुल ने उसे समझना चाहिए कि अकलमंद और खुबसूरत लड़की के साथ कैसे पेशाना चाहिए हमसे बड़ी खुबसूरत मैंने अपनी सहीलियों से शर्ट लगाई है कि एक हफ्ते के अंदर-अंदर मैं आपका और्टोग्राफ लाँगी और्टोग्राफ प्लीज अरदर नहीं बलकी ये फुलों का छोड़ा से तौफा और साथ में चाय पीने की दावत मुझे ही फुल सर, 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 सर मुझे मालूम था कि आप जतने बड़ी राइटर है उससे भी अच्छे इनसान होंगे मैंने आपकी सब लोबने पढ़ी है सर मैं आपकी जबरतास पैन हूँ थैंक्यू, थैंक्यू बड़ी माच क्या मैं अपनी फैन का नाम जान सकता हूँ वैसे तो मेरा नाम आर्थी सक्सेना है लेकिन कॉलेज में सब लोग मुझे जासुचानी 009 के नाम से तुकारते है वैसी, इस लवली नेम मैं और आउसल की तरफ से श्री वर्मा जी का हार्दिक स्वागत करता हूँ और इसके साथ ही इस सभा के अध्यक्ष श्री बाबु बाई जी से प्रात्ना करता हूँ कि वो रवी साहब के नावलों की स्तावदी पर चंद सब्द आपके सामने कहें दोस्तों ये तो वही बात हुई जैसे किसी अनपढ़ से कहा जाए के पी-एच-डी का फुल कॉम बता जिस लेखर के किताबें घर-घर में पढ़ी जाती हो जो किताबों के बजाए लोगों के दिलों में रहता हो उसके बारे में मैं क्या कह सकता हूँ मैं ठहरा सीधा साधा बिजनस मैं जो जुर्म और अपराज से उतना ही दूरे जितना धर्ती से आकाश है मैंने बच्पंज में अपने बात दादा से एक अंग्रेजी की कहावत सुनी थी क्राइम डाट पे जुर्म से किसी को फाइदा नहीं होता है लेकिन आज यहाँ पर दो आदमी मौजूद हैं जिने अपराज से फाइदा होता है एक अपने आईजी साथ जाने के पुलिस डिपार्टमेंट अपराज अगर बंद हो जाएं तो पुलिस स्टेशनों में ताले लगजें और दूसरे अपने रवी वर्मसाब जो अपराज के बारे में लिख रहे हैं और खूब कमा रहे हैं बेटर यही होगा कि जुर्म और सजा के बारे में शी रवी वर्मसाब अपक्ता है रवी साथ आईए साहबान जैसे कि उन्होंने कहा कि इसका फाइदा सिर्फ पुलिस डिपार्ट्मन को नहीं मुझे भी हो रहा है शायद ये भूल रहे हैं कि ये फाइदा इन्हें भी हो रहा है सिमेंट और दवाईयों के फैक्टरी के लावा इनकी तालों की फैक्टरी भी है और अगर इस देश में अपराद बंद हो गया तो इनकी तालों की फैक्टरी को ताला लग जाएगा दोस्तों जैसे कि मैं आप दोगों की बीच में हूँ और जो सवालों का जवाब मेरी नौवल नहीं दे सकती है वो सवाल अभी आप मुझे से पुछ सकते हैं तक मुझे मालूम है आप एक कामयाब क्रिमिनल लॉयर रहे हैं फिर आचानक आपने ये वकालत छोड़कर लिखना क्यों शुरू कर दिया पैसा हर इंसान की कमजोरिये सो मेरी भी है वकालत के पेशे से मुझे इस पेशे ने जादा पेशे देने शुरू कर दिया इसलिए मैंने वो पेशा छोड़ दिया और किताब में लिखनी शुरू कर दिया Excuse me sir आपके दिमाग में जुर्म और जासूसी के आइडियाज मेरा मतलब है प्लॉट्स कहां से आते हैं sir तरसल तुनिया के हर आदमी में कभी ना कभी कोई ना कोई अपराद करने की इच्छा चुपी रहती है मैं उसे चक बेचानता हूं और आपनी किताबों में लिखतेता हूं और पढ़नेवानों की खाश भी पूरी हो जाती है और अन्जाम से सबग भी मिल जाता है कि क्राइम डाज नाट पे अपराद से कोई फाइदा नहीं होता बार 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 भार भी टी यू फिर मुला बात होगी नमस्कार सर मुझे आई जी साब से मिला दीजी प्रीज अहां अहां शर्मा जी यह आ आरती सक्सेला उर्फ चासू सुरानी 009 कहिए कैसे वब कर सकता हूं मैं आपकी सर आप मुझे पुलीस डेपार्टमें में जासू सखले दे मैं आपसे वाइदा करती हूं कि 24 घंटे के अंदर अंदर मैं मुल्क के हर एक मुझ्रेम को आपके हवाले कर दूगी आरती में जासू सिर्फ उपन्यास में होते हैं, पूलिस डेपार्टमेंट में नहीं इसके अलावा एक डेपार्टमेंट और है जिसे हम CID कहते हैं लेकर उसमें भी पूलिस के टेंड आदमी होते हैं अगर आप पुलिस में बढ़ती होना चाहती हैं तो वेलकॉम, वरना हम सौरी ठीक है सर, जिस दिन आपका डिपार्टमेंट किसी मुझरम को पकड़ने में नाकाम हो जाएगा उस दिन मैं उसी मुझरम को लाकर आपके सामने खड़ा कर दूंगी सर and that's my challenge सर तो जिस दिन ये आप कावना में करके दिखाएंगी, उस दिन में खुद अपने हाथों से ये नाम दूंगा, प्रॉमिस करता हूँ ओक मिश्टर रभी, नमस्ते, आईए एक्स्सूद में सर, रास्ते में मेरी गाड़ी खराब होगी थी सर मुझे यह टैक्सी में आना पड़ा, could I have a lift please सर lift, of course, of course, ना बुलके मतना है क्या, बता लगा, फिर से लिवालो निकाली, हाई हाई लेजी आपको घैरा आगया thank you for the lift सर, अब इजादत दीजिए, बिलकुल नहीं, अब आप मेरे साथ अंदर आएंगे अगर आप अंदर नहीं आएंगे, तो मैं भी नहीं जाओंगी आइमाज से आप तो नाराज हो गई, हम आपके जजबात के तौहिन नहीं करना चाहेंगे आए, लेट्स गो thank you आई ना विकी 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 हलो दीदी अगर मैं गलत नहीं समझ रहा हूं तो आप रवी वर्मा साहब हैं? जिनसे मिलने के लिए आज तुम पुरी तैयारी के साथ गई थी, करेक्ट? करेक्ट रवी साहब, यह मेरे चोटे भाई विकी है अलो, विकी, डाडी का है? उपर अपने कमरे में डाडी डाडी रवी साहब, वो क्या है न, कि जब विकी गिटार बजाता है न, तो डाडी अपने कमरे में बैठके मज़े से सुनते हैं लेकिन जब मैं गिटार बजाती हूँ, तो जानते हैं क्या होता है क्या होता है? अभी बदाती हूँ मैं तुमसे कहता हूँ के स्टॉप कितने बार का है तुमसे के बेसुरा गितार मत बजाये करो तैडी आपको नीचे बुलाने का इससे अच्छा और कोई रास्ता नहीं था देखे न कौन आया है मापकी जी कर मैंने आपको पचाना नहीं अरे डाडी ये रवी वर्मा जी है जिनकी जासुसी नॉबने ने पूरी दुनिया में दूम मचा रखी है ओ आम सॉरी आई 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 अई जरंगी कोतर सोया में ही कश्बू आजावत है, घर में मेमान कब आवत है और कब जावत है, की रहा नाश्ता और की रही चाये ही चकाचाच कभी हवे में सुनाएगे आपना गाना वना, वाई नाट, कल ही हमारे कॉलेज में स्विंग कॉंपिटिशन होने जा रहा है, जिसमें की मैं पाडिस्पेट कर रहा हूँ, आप वाएंगे सर, आपकोस नमस्ते जी नमस्ते जी नमस्ते जी नमस्ते जी कहीं क्या हाल चाल है हुक्म हो तो पूछना एक सवाल है नमस्ते जी कहीं क्या हाल चाल है हुक्म हो तो पूछना एक सवाल है हाँ जी शौक से पूछिये क्या सवाल है आपका हर सवाल का आपके दूंगा मैं दूंगा जवाब नमस्ते जी कहीं क्या हाल चाल है कहीं क्या हाल था हुक्म हो तो पूछना एक सवाल है थाम करेंः उसन सवाल है स्ञाल आधार जालता वाधार आधार जालता वाधार अपल में ही कैसे लगी अपनों जैसा चेरे पे ऐसे नजर धप्रिके समझो जवानी की रुट आ गई ये हादसा हो जवानी में तो समझो मोहबत शुरू हो गई नमस्ते जी कहीं क्या हाल चाल है हुक्म हो तो पूछना एक सवाल है हाटी शो किसी पूछी क्या सवाल में आपका है क्या सवाल का आपकी दूंगी में दूंगी जब आओ हुआ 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 है हुआ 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 है हुआ है हुआ है वे उम्र ये जवा साल सोलवा दुनिया में बद नाम है क्यों प्यार दुआ है रग की तो फिर प्यार का ये अंजाम है क्यों अंजाम क्या प्यार का है पुरा मर की अमर प्यार का नाम हो दुनिया में दुश्मन है जो प्यार के करते मुहबब को बद नाम हो नमस्ते जी कहीं क्या आल चाल है हुक हो दो पूछना इक सवाल है हाँ जी शौक से पूछिये क्या सवाल है आपका हर सवाल का आपके दूंगा मैं दूंगा जवाब हाँ लाँ लाँ नाम हो दूआ है झाल लाँ इस जीए आर लाँ हुश य Lower हुश ng हुश हुश आ Depois हुश हुश हाई हुआ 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 है सोचो सोचो परमात्मा को यार करो आग और पानी जमी आसमा रंग हवाओं का है पाचमा इन में जठा रंग है आत्मा और साथ वा रंग परमात्मा हुआ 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 है हुआ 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 है हुआ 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 है हुआ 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 है हुआ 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 है चल जल्दी से बैट जा खाना खाले तुखा मैं खाना खा चुकी हूँ क्या हाँ मैं खाना खा चुकी हूँ एक दो दिम की बात हो तो कोई इंतिजार करे चांद के निकलने का समय होता है सूरज के डूमने का समय होता है लोगि तेरा आप मुझे रोज रोज का इंतिजार नहीं किया जाता ए बगवाद ऐसी बद्तसीब हो में कि आज करवा चौवत की दिर ना तो अपने पती का मुझ देकर व्रत तोड़ सकती हो और ना ही अपनी जिन्दकी की सचाही मैं अपने बेटे के सामने रख सकती हूँ फेद रखो वो जहां भी रहे सुखे नमस्ते जी नमस्ते बैठी है ना कहिए चमलाल जी आप कैसी दबेटा तीन बार दिल का दवरा पड़ चुका है वकिल साहब सहत और उम्र कब तक साथ देगी इतने जल्दी आपको कुछ ने होने वाला चमलाल जी उपर वाले को भी अच्छे आद्मियों की सुरूरत होती है लो भाई तुमारी सारी प्रॉपर्टी का सवदा हो गया ताड़े दस करोड में लेकिन एक बात समझ में नहीं आई चमलाल जी आपने अपनी सारी प्रॉपर्टी बेच क्यों दी क्या सिंगपूर छोड के हिंदुस्तान जाने का इरादा है नहीं मेरे दोस्त नहीं हिंदुस्तान जाना मेरे नसीब में कहा बस ये रुपिया मेरी पत्नी और बेटे तक पहुँच जाए तो शायद उपरवाला मुझे माफ कर दे आत्माराम को ढूलने की बहुत कुशिश की पर पता नहीं वो अपना पुराना मकान छोड़कर कहां शिफ्ट हो गया है हाँ एक आदमी है वकील जमनादास जो आत्माराम को किसी भी तरह तलाश कर सकता है प्रभु वाव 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 अरे बिन मांगे मोती मिले मांगे मिले न भी जमनादास यह दस करोड रुपया आत्माराम को नहीं मुझे मिलना चाहिए बाबु भई यह 10 करोड की बात है किसी तवायफ की नहीं कि किया इशरा और आगए आपकी गोद में यह दस करोड रुपया सिर्फ आत्माराम को ही मिलेंगे तो फिर मुझे आत्माराम बना के पेश कर देना इतना असान होता तो मैं नहीं बन जाता आत्माराम कुछ कर जमन पाबु भाई मान लो ऐसा हो गया तो मुझे क्या मिलेगा तस परसेंट तस परसेंट तो सिर्फ इंफर्मेशन देने के मुझे मिलने चाहिए तो फिर तुझे कितना चाहिए कितना चाहिए तो कि एक बात 50-50 अंजूर लेकिन तू करेगा क्या वो मैं बोलके नहीं करके दिखाऊंगा नमस्ते माजी नमस्ते आपी रोवी साब की मा है हाँ क्यों उन्होंने आपको फॉरण बुलाया है रवीने जी जी हां माजी उन्होंने काया जितनी जल्दी हो सके मेरी मां को लियाँ आये माजी आये अच्छी चलो रात को गुलाया प्रॉश्या वाद मात्रास प्रॉश्या आपका हुनर, आपकी काविलियत, आपका दिमाग, मैं कुछ समझा नहीं, आप बहुत बड़े क्रिमिनल राइटर है रवी साहब, बड़ी बड़ी पेचिदा कहानियों के प्लॉट बनाते हैं आप, मेरे क्लाइंट है, वो चाहता है कि आप उसके लिए प्लॉट बनाए कहान अपने दोस्त आत्माराम जी के नाम पर रिजोर्ब बैंक के जरीए बेजे, मेरा क्लाइंट चाहता है कि आप कुछ ऐसी तरकिप सोचे, ऐसा प्लॉट बनाएं, जिससे वो दस करोन रुपे बिना किसी कानूनी जंजक के रिजोर्ब बैंक से निकल कर उसकी तीजोरी में आ आपके समझते कि मैं आपके ये बेवकुफी की सला पे आमल कर लूँ करना ही पड़ेगा रवी सहब, करना ही पड़ेगा सुना है कि फूलों से खुश्बू और सूरश से रोशनी दूर रह सकती है, लेकिन आप अपनी मा से दूर नहीं रह सकते मैं आपको 10 सेकंड देता हूँ ये फैसला करने के लिए कि आपके लिए आपकी मा की जिंदगी 10 करोड से कीमती है ये सस्ती आपको एक्लाइंट से मिल सकता हूँ जी नहीं इस मामले में सारी बाते आपको मुझसे करनी पड़ेगी क्योंकि मेरा ये क्लाइंट इस शहर में नहीं है जबनाज जी खमाल की बात है वकिल होने के बावजूद आपको जूड बोलने का सलीका नहीं है मतलब मतलब ये है कि आप जिस आदमी की इतनी बड़ी दलाली कर रहे हैं वो इस शहर में नहीं बल्कि मारवी साथ वाह आज यखीन हो गया कि लोग आपके दिमाग का लोहा क्यों मांगते हैं आपको कैसे पता चला कि मैं इस पर्दे के पीछे हूं अपनी मा की खातिर मुझे एक काम करना ही पड़ेगा तो क्या आप सच्विश आत्मा रम जी की दस करोड रुपे इसे और को दिला देंगे आप दिलाना ही पड़ेगा लेकिन सर यो कोई उपन्या से अफसान नहीं है एक सच्चाई है एक आदमी के दस करोड रुपे आप ऐसे कैसे किसी दूसरे आपमी को दिला देंगे दुनिया एक शत्रंज का खेल है जो कभी कभी अच्छे से अच्छे खिलारी भी मात खा जाते है शत्रंज की बाजी बिच चुकी है चाल तो चलना ही पड़ेगा मेरा प कर दो कि चटिका को खाएं जटिका ओ ँहाएं जटिका ओओ मैंने चुछ कोएं से जटिका तुक आज पिल सीने से निकला कलेब में आकी अटिका जटका ओ है जटका ओ मैंने जूर बखो ऐसे जटका हर दिल सीने से निकला गली में आके अटका जटका ओ है जटका ओ है जटका ओ है जटका मैसिर में बोले हर कोई मुझ को हर दिन की होवें चाओी गोरा रंड है जटका ओलावी उस पे ये निव शरावी मैं तुमें बोले हर कोई मुझे को हर दिल की हुदे चावी गोरा रंग है गाल गुलावी उससे ये नेम चरावी जपता ओ है जपता ओ है जपता ओ मैंने पल्क को ऐसे जपता हर दियू सीने से निकला गली में आके अटका जपता ओ है जपता ओ है जपता ओ है जपता प्यार दे क्यार दे क्यार प्यार दे क्यार दे क्यार सुनों सुनाओं सक्को समस्थ्या संडी की शाम सडक पे प्याजी प्यादी पागल पेमी पड़ गए पाओं पकड़ दे सुनों सुनाओं सक्को समस्थ्या संडी की शाम सडक पे प्याजी प्यादी पागल पेमी पड़ जए पाओं पकड़ दे लच्चका ओ है लच्चका ओ है लच्चका ओ है लच्चका प्याजी में आपके अठका जटका ओ है जटका ओ है जटका ओ है जटका ओ है जटका सुन्दर सलोनी सुरत के सदते समस्या सुल जादू दिल के दिल दे दिल की दिवानी कर दे दिल की दवादू सुन्दर सलोनी सुरत के सदते समस्या सुल जादू दिल के दिल दे दिल की दिवानी कर दे दिल की दवादू चटका ओ आए चटका चटका ओ तुन जुल को तो ऐसे जटका मेरा दिर सीने से निकला गले में आके अटका चटका ओ आए चटका ओ पैने जुल को ऐसे जटका हर दिर सीने से निकला गले में आके अटका चटका ओ आए चटका ओ आए चटका ओ आए चटका कदम रुक रुक के चलते हैं, कमर बल खाई जाती है, खुदा जब उसने देता है, नजाकत आही जाती है, हाइप, मुझे सुरज केते है कम से कम ये फूल तो कबूल कर लीजिए, मैं आप से दोस्ती करना चाता हूँ तो मैंने कब कहा कि आप मेरे दुश्मन है? तो, दोस्ते के लिए मुलकातों का होना बहुत ज़रूरी है, और इस सलसले की शुरुआत के लिए, मैं आप की एक रात खरीदना चाता हूँ तुम्हारे हुसन की गर्मी ने मेरे जजबात में आग लगा दिया और मैं साख को तुम्हारे रूप में डूप कर बोजाना चाता हूँ कीमत जो तुम चाहो तुम्हारा दिमाग तो ठीक है? अगर तुम शराफत दिखा कर अपनी कीमत बढ़ाना चाहती हो तो फुग्यारिट मैं पहले सी तुम्हारे कीमत देने के लेता है आजू पैसे और पेशी में फर्क है मिस्टर जिस दिन ये फर्क तुम्हारी समझ में आ जाएगा उस दिन तुम किसी की इज़त खरितने की चुर्रत नहीं करोगे बनाकर फकेरों का हम भेश गालिब तमाशाय अहले करम देखते हैं बेटे इसे पालने के लिए तो बड़े-बड़े करोड़ पती तयार है लेकिन इसे भूकी नहीं लगती यह तारीव खाती है शराफत पहनती है लेकिन अपनी इज़त नहीं बेशती इसलिए मेरा ख्याल है कि तुम अपना ख्याल छोड़ दे बाई अरे हमारे दोस्त ने अच्छे अच्छे पत्थर पिगला दिये तो यह डांसर का चीज है हाँ अबे ढकान इसने आज तक मोम पिगला है अगर इस पत्थर को पिगला के दिखा दे न तो मान जाओं अरे इसी बात पर तेरी मेरी लगी शर्थ लगाता शर्थ कितने की तू बता हजार रुपए अच्छा तो यह बात है तो लगी मेरी भी एक हजार की हो गया जानी जब यह चूजे एक फिर्दॉस के लिए हजार रुपए की बाजी लगा सकते हैं तो हिंदुस्तान के कसम हमारी तरफ से पांच हजार रुपए ठीक है अगर मैंने भी इस बत्थर को चोबीस खंटे के अंदर पिगला कर मोम नी कर दिया तो मेरा नामी सुरज नहीं प्रिक्षा रोपए चले अ मिट्रस कीए रूजा तो मेरा पिषह कुण कर रहे हो अभी अरे रे ये क्या कर रहे हो आप दो अलो ने, ये क्या करें वो? एक, दो ये क्या करें आप? माफी मांग रहा है लेकिन ये कौन तरीका माफी मांग रहा है? 16 20 20 20 लोग देख रही तो देखने दो जब तक आप मुझे माफ ने कर देंगी मैं जिन्दगी भर इसी तरह उठक-बैठक करता रहूँगा 33 34 बिठार, अपनी गल्टी पर शर्मिंदा है माफ कर दीजेए थे अच्छे बाबा, माफ कर दिया आपके रूख जाए मजबूरी से कह रही है दिल से कह रही है मैं दिल से कह रही है कि मैंने माफ कर दो अगर आप में वाखी मुझे माफ कर दिया तो चलिये मेरे साथ चाय पिने कह ये नहा हाँ, हाँ, एक साट, बास साट अरे बैटी, नहां कर दे, बैचार अगरी आएगा वैसे भी एक साट आज सकता है, तो पहुंच चुका है ठीक है प्यूँ, लेकिन आप ये तमाशा बंद करो एक साट, बास साट आपकी हलत भी बई है, जो नीरी है क्या मतलब, अभी हभी आपने कहा, हाई मैंने हाई नहीं, चाई कहा है, नीचे देखिए, चाई थंदी हो रही है नीचे कैसे देखो, नजरे आपके चरह से हटने का नाम ही नहीं लेती गाल, यकीन मानिए, आपकी आगों कुछ देखकर ऐसा लगता है जैसे आम आवस की काली रात में किसी ने दो दीप चला कर रखती हो और मैं अंपर परवालू की तरह मड़ ला रहा हूँ देखे, अगर आप इस पत्तमीजे से बाज नहीं आई तो मैं यहां से उठकर चली जाओंगे ना मुंकिन, आप चाय पी बिना नहीं जा सकती आपने बाला की है सीता जी मेरो नाम सीता नहीं है तो फिर क्या है? मैं यह अपना नाम बताने नहीं, सिर्फ चाय पीदे ही चली जाओंगी जानती हो आपके जाने के बाद मेरा क्या हल होगा सीता जी? मेरा नाम सीता नहीं है शक्कर जैसी सूरत वैसा नाम, शक्कर कितना मीठा नाम है मैंने पूछा चाय में शक्कर कितनी लोगे? आपके हाथों से तो जहर भी मीठा लगेगा सीता जी इंद्र लोग के अपसरा के हातों मिली मदिरा में भी वह स्वादना होगा जो इस चाय में है करना में है व्च ден रत्राइब है शाहितày उसलिग मैं कहां बारोगे तुम, कह का नेकुन fortsन लोगे। यह देखो तुम्हाले कुछ खर्च देना बंद कर दिया तो इसमें परिशान होने कि क्या जरूरत है जो कुछ मेरे पास है उसमेरा यह तो है कितने पैसे चाहिए तो है कैसी बाते कर रही हो मैं तुमसे पैसे लूगा दिमाग खराब हो गया तुम्हारा तु फिर करोगे क्या वही सोच रहा हो सब यह चिट्टी अगर एक लाग रुपया कमाना चाहते हो तो मुझे से आकर मिलो यह किस ने दिया पैले टेवलबाय साब ने दिया ओ तुमनम मैं अभी हाया झाले वही कौरेए कर रचऴ थैं कर बहुत लुगत मुब गृवत झाल झाल आपने ये शर्द जीत लिए तो राज कुमारे जी आपको लाख रुपया इना में देंगे एक लाख रुपया के लिए तो मैं श्री देवी को अपनी दीवानी बना लूगा पताए लड़की कौन है पताए आप आप इन्हे जानते हैं? बहुत अच्छी तरह ये तो मेरे कॉलेज में पढ़ती थी मेरे साथ अज्यासूस राणी जिरु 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 ना आ है फिर तो आपका काम और आसान हो गया? बिल्कोल नहीं सर समंदर से मोती निकालना और आसमान से तारे तोड कर लाना फिर भी आसान है लेकिन इसे महबत का एकसास दिलाना बहुत ही मुश्किल है इसका मता यह तुम्हारे खूबियां और मेरा दावा तोनों गलत? नहीं नहीं सर मैं आपका दावा कभी गलत नहीं हुने दूंगा लेकिन वो क्या है कि इस लड़की के लिए 24 गंटे की मुद्द जरा कम है 24 दिन काफी होंगे वा, फिर तो समझ दीजे कि एक लाख रुपे मेरे हो गए ठीक है, तो जिस दिन आप अपनी कोशिश में काम्याब हो जाएंगे उस दिन्रावीची से आकर अपने नाम ले जाएंगे सर, अगर आपको कोई तरांस नहों तो थोड़ा बोद एडवांस मिल सकता है यह चलेगा? बहुत है, सर, दोड़ेगा, थैंकियो अगर सर, मेरा काम थोड़ा जल्दी हो गया तो फिर मैं आपको कहा मिल सकता हूँ? वही, उसी रेस्टेंट में जहां तुमने चैलिंज किया था हाई जासु सरानी 009 अरी हो, James Bond हाई अरी सुरज, तुम पड़े अच्छे वक्त पर राय हो इतनी देर से बसे नहीं आ रही थी जरह मुझे सूपर मार्केट तक छोड़ दो ना, प्रीस ओके, नो प्राबलम थैंक यू तो यह लगता है के जहाँ आर्ती मुझे तुम से कुछ बात करनी थी वह, क्या आइडिया है लड़की पटाने का, वावा क्या, क्या मतलब आकेश, नीटा को पटाने की चक्र में और वो यह नहीं जानता के नीटा आइडियों से इतनी ही नफ़रत करती है ज़ितनी की मौरनी सांप से वावा, क्या कम्पेरजन है, क्या नफ्लत पॉर्ट है आर्ती, मैं मोर्णी और साब की नहीं, अपने बारे में बात करना चाता हू तुमसे लगे रहो बच्चू, ये लड़की नहीं पटने वाली आर्ती, मैं बात रहना चाता हू तुमसे अरे, रोखो, रोखो सुच लोगो लड़की एक लड़की नहीं एक लाग रुपी की लोट्री है तो ऐसा बोलना यार आज रात कोई अप्पून उस लड़की को उठा लेते हैं क्या ची गंदा ये बहुत गलत बात है इसी भी शरीफ लड़की के बारे में ऐसा सोचना कानून ही नहीं समाज की नजरों में भी जुर्म है हो अईसा क्या तो फिर तेरे को उठा रहते हैं सच्छी अबे ओ जॉनी राज आनंद तुभी कुछ आइडिया दे दे हैं अमाई यर आइडिया तो है एकदम सुपर हित आइडिया है अईडिया है तुमने देखा होगा के हिंद फिल्मों में जब हीरॉइन हिरों से नफ्रत करती है उसे घास नहीं डालती ही लेकिन जैसे ही हीरो हेरोईन के लिए कोई रॉमेंटिक काना गाता है तो हीरोईन बरफ के तर आप बिकल जाती है अबे होश कर, और जब तक गाना खत नहीं होता, हेरोईन, हेरो की बाहों में सिम्टे रह दिया, बस झाल मन काम कर दो दो सब कर दो जान रोखाने गया रहाएं मेरी जान नमक पर छैरे का प्रफल गयर हाई मेरी जान मंग तेरे चहरे काई नियत गर्दे बैमान मंग तेरे चहरे चाई जर बचना है जहर सवाल मंग मेरे चहरे काई जर बचना है जहर सवाल मंग मेरे चहरे काई ले जाएगा ये शब शान मंग मेरे चहरे काई पुरबल गयर वार मेरे जान मक तेरे चहरे का उजर अचलाए जहर समान मक मेरे चहरे का सोना के बाद किये रानी उमर कयामत है क्या करो जैसे बच्चों पीछे बड़ी आमत है सोना के बाद किये रानी उमर कयामत है क्या करो जैसे बच्चों पीछे परी आहट है आँ मेरी माहों में आँ सिखा तो तुझे प्यार करना सतरा का करे आँ नमक तेरे नमक तेरे नमक तेरे चहरे का जार जार बच्च नहीं पहर समान नमक मेरे चहरे का परपले के प्रहार मेरे जान नमक तेरे चहरे का कर अवाउंग कि माहरे करें थाप जया कर जाएंड़ू च्च्च ऌहरे आप प्राहörtे नमक तेरे आपे प्रावाँ इसराओ नमक थीडं़ू स्थारे जाएंग जाएंग जाज़ जाँ जाइएंग प्रावू चुना नहीं चुना मुझे लड़के नहीं में आ मारा दिवनी ये जवनी जाकर ना आए दो बारा छुना नहीं छुना मुझे लड़की नहीं मेरा आवारा दिवनी ये जवनी जाकर ना आए दो बारा मेरा आए मननतिल चेह का मुझे देटे रफिरा आए की वनी जाकर ना आए मक बस जन्रेद भेति होला दीन मसा रना नो को जन्रेद भाusement जाव्य हस रूकार में रेमिया। मेरे जन्रेद गजा wähस के लिएक तो connectingümüz स्वां आंडर में ना मसा पढ़ा करना विदाव्य हा जन्रेद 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 भरल उन्रेद, सूरज, तू फिक्र मत कर, हम जो है, कोई नो कोई रास्तर जरूर रिकाल लेंगे अजय कोई जाएगी कल मेरे आदमी, बीस सबक पर जाकर उस लडगी को छेरेंगे और उसे इतना मारेंगे, कितने में हीरो की इंद्री होगी और हीरो उन आदमीयों को मार के बगातेगा जब जाकर हीरो इन हमेजा के लिए उसकी हो जाएगी आरे सिचुएशन तो हिट है, लेकिन ये तुम्हारे रिष्टेदा मेरा मतलब है, ये गुंडे कफा से आएंगे आरे हो कालिया, आथरदार कितने आदमी है रे हम सब नेम सब गाड़ी चेक कर लो, ओके चलो तौबा ये मतवाली जाल, छुक जाए फूलो की डाल पिंजिरे के पंचीरे, तेरा गर्द न जाने को यानि, बंबई की ये पहली फिर्दॉस है, जिसे हम नहीं जानते, क्या नाम है तुम्हारा आग, अरे नहीं यार, ये तो शबनम है शबनम, क्या ये वही शबनम है, जो दिलो की आख ठंडा करती था अरे नहीं यार, ये तो वो मैना है, जो महबत के मीठे मीठे गीत सुनाती है तो इस काली मैना को हम पिंजिरे में बंद करके रखेंगे, ताकि इसके मीठे मीठे गीत हम रोज सुना करेंगे तो लगता है वाकई बंबई में किसी फिर्दोस को नहीं जानता तु मेंड़ा, तुने मुझ जैसी कोयल नहीं देखी हाँ आज मैं तुम लोगों की ऐसी हालत करूँगी कि जिंदगी भर पिंजरे में बंद रहना पसंद करोगे लेकिन आइंदा किसी लड़की को नहीं छेवे, चलो तुम लोगों इधर, चलो और तुम दोनों इधर तुम दोनों एक दूसरे के कप्ड़े फ़रना शुरू करべंगे और तो एक दूसरे को थपब पर मारना, और तब तब मारते रहो, जब तक कि गाल की खाल, और तुम्हारे पदन के कपड़े के चित्धरे चित्धरे ना बन जाए मारते हैं जोरते मारते एह, खुम्हारे इतने जोर जमान ता आए, कपड़े माँ जाए हुँँँँँँँँँँँँँँँँँँँचा जिकने मेचे देरे तौक्ना तककाल बही जी, मेरे तककल कु देखा क्या? नई, आचार अँटकाल solamente तartij sent 2013 πριν वय以及 सकी ए knud पह। आह। वी समdays अबेंज आेख़ už नहुँत प्रिजरे के पंचीवे, तेरा दर्द न जाने कोई तुम खुद ये इस खेल के बहतरीन खिलारी हो वाला, मैं कराई दे सकता हूँ? प्लीज गुरुजी, आपके पास हर मसले का हल है, आप भी कोई टिप ने दीचे, मैं तो इस लड़की के चकर काट काट कर चकबा गया हूँ हाँ, एक पर उसने आई जी साहब से कहा था कि वो एक दिन बहुत बड़ी जासूस बने की और जो केस पुरिस नहीं सोजा सकती, वो एकदम से सोजा देगी एकाम करो, तुम किसी खून का इल्जाम आपने सर ले रहो, ये ये आप क्या कह रहे है सर, मैं और खूनी बन जाओ मैंने ये नहीं कहा कि तुम खुन करो, मैं ये कह रहा हूँ कि इल्जाम अपने सर लेलो, किसी तरह उसे यकीन दिला दो कि ये खुन तुम ने किया और फिर देखो, तुम आगे आगे, वो, पीज़ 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 आहा, थैंक यू, थैंक यू अरे, ये खमान से निकले तीर की तरह कहा जा रहे हैं? देखो, पुनम, इस वक मैं थोड़ा चल्दी में बाद में मिलते हैं, तुमें मुझे कुछ पूछना नहीं है क्या? मुझे पूछना है तुमसे, क्या मतलब? मैंने तुमें वो चिट्टी में लिखा था कि आज मेरा ज मैं कुछ नहीं सुनना चाहती, शो के बाद मैं तुम्हारा इंतजार करूगी, कमे का दर्वाजा खोलना होगा खोशिश करूँगा मेर रूम नंबर तु याद है न? 106, बाई मा रवी, बेटे, तु कैसा है? तु ठीक तो है न? न, अच्छा तु कैसी है, किसी बात की तकलीफ तो नहीं तो नहीं है, तु किसी भी चीज से मन नहीं लगता बेटा, तेरा काम खतम होने में और कितना समय लगेगा मा बहुत जल्दी हो जाएगा, तु फिकर मत कर, मत तुझे फोन करता रहूँगा अच्छा बेटा आज की ताजा कवर, आज की ताजा कवर, मशूर क्याब्रे डांसर पुनम का खून आज की ताजा कवर, आज की ताजा कवर हलो क्या तुम भी वही पढ़ रही है जो मैं पढ़ रहा हूँ यह सर, मशूर क्याब्रे डांसर पुनम का खून, कातिल का कोई सुराग नहीं, पुलीस की तलाश जा रही है अगर यह केस, चासु सुरानी 009 अपने हाथ में ले ले, कातिल का क्यूँ तो क्या, उसे फसा कर, भासी के सजा भी हो सकती है और इससे जादा सुनहरा मौका नहीं है, आईजी से शर्च इतने के लिए यह सर, मैं सोच रही हूँ कि मैं इसी वक से कातिल की तलाश शुरू कर देती हूँ और सुनो, तुम्हें चासु सी का पहला सबक तो याद है न? अफकॉस सर, यही कि कातिल हमेशा मौका यवारदात पर एक बार फिर जरूर आता है तो मेरी शुब कामना है आपके साथ है, विशियो आल दे बेस्ट पुनम के खून का पुलिस को कोई भी क्लू नहीं मिला अभी तक यही सुनेरा मौका है आर्टी को करीब लाने का ओ, कैसे सेर्ट? यह खून का इल्जाम हूँ अपने सर ले लो अगर पुलिस ने मुझे सचमुच कातिल ठेरा है तो खून क्या तुमने सचमुच किया है? उसे? तुभी डरते क्यों? देखो आर्टी उस कमरे पर नजर लगाए बैठी है उसे यकीन है कि कातिल यह काता है? यह की अवर्दात पर जरूर आता है, त्यावर गैंसे हंवाँ झाल झाल तो जासूसी नौवलों में अपने जुरूम से बचने का तरीका तलाश कर रहे हैं बच्चु तुम्हारी यही कोशिश मेरे शक को यकीन में बदलने के लिए काफी है हलो सूरज अरे आरती तुम तुम यह क्या कर रही हो मैं तो हमेशा यही से किताबे ख़रिती हूं, लेकिन ताजुट तो इस बाग का हे तुम इस किताबों की दुकाम में क्या तलाश है एक लाग क्या मतलब ओ मेरा मतलब है एक नॉबल का नाम सुना था एकعة उसी की तलाश का तुम्हारी तलाश थो लाप भासी के फंदे पर रिशाकर ख़तम होगी आँ हाँ क्या नाम नॉबल का और खुणी बच किया ये नॉबल तुम्हारे कामका नहीं है क्यों क्योंकि इसमें खुनी नहीं बचता लेकिन उसने बचने के तरीके तो सोचे होंगे मैं इसे जरूर पड़ूंगा सुरज क्यों नहीं कि कब चाय पिली जाए गुरुजी एक काम आ रही है हाँ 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 क्यों क्यों नहीं क्या लोगे क्या लोगे चाय या कॉफी ब्लैक कॉफी बच्चु इसी ब्लैक कॉफी से तेरे दिमाग का ब्लैक आउट ना कर दिया तो मेरा नाम भी जासूसरानी 009 नहीं कुछ खाओगे कुछ भी कुछ भी मंगा लो दो ब्लैक कॉफी और दो चीस सैंड़िच क्या बात है अरे भाई मज़ा आगया शबाश बखाव बिया क्यों बच्चने का तरीका मिल गया क्या क्या मतलब मेरा मतलब है कि मैंने ये नावल पढ़ी हूँ है और जहां तब तुम पहुंचे हो बहाँ पर कातिल ये समझता है कि उसे बच्चने का तरीका मिल गया है चाहे जितने मर्जी तरीके ढूंड़े बच्चु लेकिन जासूस राणी 009 के आगे एक नहीं चलेगी पढ़ने वालों की साइकोलोजी से खेलता है सुनो उस दिन तुम कुछ शादी की बात कर रहे थे ना अरे वाग गुरुजी ये तो एक ही मुलाकात में शादी की बात करने लगी है बस गई नोवल छोड़ो मैं तो तुम्हें भसानी का तरीका सूच रही हूं क्या मतलब मेरा मतलब है शादी के जान में फसाने का जब्सा तुम्हेंने शादी और 최ग याघ की बात की है ना तब यह से मैं सोच रही हूं कि तुम्हारी पत्न कैसे होनी चाहि अब बताओ कैसी होनी चाहिए यहां नहीं, यह सब सुचने के लिए एक शांती पूर्वक जगा होनी चाहिए क्यों ना आज रात को हम दोनों एक साथ डिनर खाएं हाँ, क्यों नहीं, कुछे होटल में जाना, ओपरोय, ताज, लीला पिंटा, और नहीं, होटल में नहीं, होटल में तो बहुत भीरबाड होती है, एक ऐसी जगा जाएंगे, जहां तनहाई हो, खामोशी हो, और बस हम दोनों एक साथ हो तनहाई, खामोशी, और हम यह क्या है? तुम्हें कैसी पती चाहिए, यह तो मैं बाद में सोचूँगी, लेकिन अगर मुझे तुम्हारे जैसा पती मिल गया, जिसे खाने से पहले शराब पीने की आदत हो, तो मैं उसे अपने हाथों से शराब पिलाऊंगी, और हाँ, अगर मेरे पती को कैबरे देखने का शौक हुआ, जैसे तुम्हे है, तो फिर में उसे होटेल नहीं जाने दूगा। अच्छा, तो फिर होटल में ना जाने के लिए तुम क्या करोगी मैं खुद गाब रे करेगी, तुम क्याबरे करोगे, क्यूँ से चाहिस? मैं क्याबरे नहीं कर सकती क्या? अभी दिखा की हूँ इंग मेंट धिखा केा के लुटे खिखा की दो वाँपा की। में अभी ऑी दिखा की दोटे के इंग प्रूख लुट। कि अप्सक्राइब प्शूर्चाइब। बंद खेड़ी की है बंद सारे कमरे बंद खेड़ी की है बंद सारे कमरे बंद खेड़ी की है बंद खेड़ी आईये चले आये, चले आये, आभी जाये, आभी जाये, आखी जाये चले आये, चले आये, आभी जाये, आभी जाये, आइना, आइना आइना, आइना. आइना आइना ख़त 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 बिली तड़के धर्कन कुखारी तुही घट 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 दिले दर के दर दर को सारी तुभी सर से कदम कर हर लंग मेरा करता इशारे तुभी दिल के शारे समझ जाए तर साई और ना आई ना घट घरती है मंद सारे कमरे बुलाती है खुश्ब बदन के मेरे आई ये चले आए चले आए आभी जाए आभी जाए आभी जाए आभी जाए आए आई ना आई ना भाँ कर दो आषे आए ना शाय जो में बगलो ईफो ख़ू का लई प्रोफ के लोका सब्सकी करने कि भया है का अमसिओ कि यिर चरिंटüs ए hai कि ऑव divid जाना में इतनी जल्दी क्या है, जाम ये जीवर पीतो लो, मरना तो है, मौत से पहले, जुन के कुछ पर जीतो लो इक छप नीचे ऐसे अकेले, जब हो दो दिल जबाँ आप इसी दिल लग जाती है, जिलती है बनाईया क्यों प्यासे दिल तनहा धर से, क्यों दोनों मिल जाए ना आईया बहुत खेरी की है बंद सारे कमरे, बुलती है खुश कब दन के मेरे आईये, आईये, आईये चले आये, चले आये आभी जाए, आभी जाए, आईये आईये आये, मिलती ही आईये आदे आईये, मिलती हाईये एाईये, आये ौहा étais आये ौहा... पुनम, स्वर्गवासी पुनम, तेरे सारे लव लेट बिस्तर के नीचे चुपा दिया मैंने, और वो खंजर जिसे मैंने तिलको गोब डाला दा ने, वो मैंने पेटी के पीचे चुपा दिया, हाहा, और एसी जगा जा पुलीस को भी ना मिल सके, मैंने तुझे मार डाला पुनम, मैंने पुनम को मारा, साली पुनम, कहती थी कि मुझसे शादी कर ले, मैं तुमारे बच्चे की माँ बनने वाली, हाहा, ना जाने किसका पाप लिए पेड में गुमरी फिरती थी, ये सब क्या है, ये है वो सब सबूत, जिनके जरिये पुनम क कातिल को फांसी के फंदे तक पहुंचाया जा सकता है, कौन है वो कातिल, सूरज, उसी नहीं कैबरी डांसर पुनम का कतल किया है, और जानते हैं क्यूं, क्यूंकि वो उसके बच्चे की माँ बनने वाली थी, इस कसेट में उसका बयान है, और ये अहीं खंजर है, जिससे प मेरे साथ से गलत है, बिल्कुल, तुम्हे क्या करना चाहिए, पहले, प्रेस को पुलिस से पूछने दो कि कातिल कौन है, कातिल कौन है, जब चालो तरहुंग मामा हो जाएगा, तब तुम ये सब सबूत लेकर पबलिक के साबने हाजिर हो जाना, हाँ, पुलिस को उसका कात हो जानती है, तुम उसे उसी तरह मिलती रहोगी जिस तरह तुम मिल रही है, क्योंकि तुम्हारे प्यार के जादू का नशा इतना गहरा होना चाहिए, क्यों मात का खाफ की भूम जाएगा, खाफ तो अब जिन्दीगी से होने लगा, कहीं मों बेववा बनकर साथ न छोड होते है, सचरती, तुम से मिलने के बाद मेरे जीने की तमना जाग उठी है, तुम मेरी महबत ही नहीं, मेरी इस जिंदगी का मकसद हो सुरज, महबत का यकीन दिलाने के लिए रफ्जू की नहीं जजबात की जरूरत होती है और हाँ, कभी-कभी दिल की धड़कन और आखों की खामोशी वो बात कह देती है, जो जबान नहीं कह पाती है तो आओ, आज हम एक दूसरे के होट उपर खामोशी के ताले लगाकर वो बाते सुनने की कोशिश करें जो दिल कह रहा है और हाँ खेर सुन रही है हाई डैड, हलो, डैड, देखिए मेरे साथ कौन आ है, मैं चानिए हमारी होनी वाली बहु के अलावा और कौन हो सकता है नमस्ते, की तुरो बेटी, बैठो में अभी आया रशी बेटी तुम, तुम यहां के कर रही हो, अगर यही सवाल मैं आप से पूछुत तो आहिस्ता बोल, वहीं सेच जी ने सुन लिया, तो दो चार हजार का नुकसान हो जाएगा शरवानी चाहिए तुम्हें, चंत रुप्यों के लिए औरत की मर्यादा को निलाम करता हुए रश्मी, कौन है यह औरत? यह वो औरत है, जो अपने बुड़ापे की चार दिनों के लिए नहीं जवानी को गुनाओ की नज में दोकिल देना चाहती है जिसके पेट में नौ मैंने रहने का किराया, मैं उन्ने साथक में नहीं जुका सकी यहीं, यहीं यहाहत, यहाहत मेरी माँ है रुक जाओ औरत मैं यह रुपए एक मजबूर और लाचा रुट को देने के लिए लायक हूँ लेकिन अब मैं तुम्हारा एहसान बन हूँ इसलिए कि तुम्हारी मौजूद्गी ने मेरे खांदान को बजनामी के कलंग से बचा लिया यह लो रुपए और यहां से इतनी दूर चली जाओ कि तुम्हारी दुआए मेरी चौकर तक और मेरे बेटी की महबत तुम्हारी बेटी तक ना पहुंचा नहीं सेज जी एक तवाइफ अपनी जरूरत की खाते भीक तो मान सकती है लेकिन एक मा अपनी बेटी की खुश्यों का वेपार नहीं कर सकती मैं आपसे शाला मांगती हूँ हो सकी तुम मुझे माफ कर देना बेटी रश्मी तुम का जा रही हो जाए दो उसे लेकिन रश्मी को तो मैं आपसे मिलवाने लाया हूँ मैं लग चुका दो लड़की लड़की का खयाल अपने दिल से निकाल दो ये मेरा ये मेरा च्छ। चराब लड़की मेरे खानदान का इकलोता चराब है और अगर तुमने इस चराब की लोग को अपनी मुठी में लेने की कोशिश की तो लोग पुच जाएगी लेकिन साथी साथ तुमारा हाथ भी चल जाएगा और सिवाए अंधिरों की तुमें कुछ हासिल नहीं होगा त्याड़ी आप कला समझ रहे हैं अपने महबत के जान में पसा लेती हैं और उन्हें अपने खैद होने का पता तब चलता है जब उनके पर कट चुके होते हैं मैं आपके ख्यालों से सहमत नहीं हूँ सच्चाई तो यह है कि मैं रश्मी से महबत करता हूँ और उसे शादी करने का फैसला कर चुका क्या पक्वास करते हो जिस घर के नोकर भी खांदान देखकर रखे जाते हैं उस घर की इजजत तुम्हें बाजारो औरत की लड़की के हाथ में देना चाहते हो जिसके ना खुन का पता है और ना खांदान का याड़ी अगर यही बात आपकी जगा किसी और ने कही होती तो मैं तो क्या करता तू क्या करता बोल माडल सा मुझे यह मैं खुन नहीं इस लड़की की महबत का नशा बोल रहा है बस कीजिए भगवान के लिए आप लोग चुप हो जाएए अनलोग तो यही कहेंगे कि का भागन ने हस्ते-किर्थे घर को रेंगुमी बना दिया में यहां से चले जाना यह अच्छा है विकी शायद इस घर की बहु बनना में नसीब में नहीं है इस घर की बहु बनना तुम्हारा नसीब में सही लेकिन मेरी पत्नी बनना तुम्हारा अथिकार है और यह अथिकार दुनिया का कोई भी समास तुम से छीन नहीं सकता चलो रश्मी यह शांदार कोठी आप ही को मबार्क में सेट साब हमें तो सर्च छपाने के लिए अपने महबत का चली बात है जलो रश्पी लो यह रही में नकलीमा बने के कीमत बहुत शुक्रिया अब आप जा सकते हैं आच्छे नावस्ते मैं आत्माराम सक्सेना अपने बेटे विक्रम सक्सेना को बेदखल करता हूँ और अपनी तमाम जायदात और कारोबार का तनहा वारिस अपनी बड़ी बेटी आरती सक्सेना को करार देता हूँ मेरे देहांद के बाद भी मेरे जाइदात और कारोबार में विक्रम सक्सेना का कोई हक या हिस्सा नहीं होगा यहां दस्तकत कर दीजिए ऐसा कौल सा काम है जो मा को बेटी से अलग कर दे बंद कर दे सब काम और आकर मुझे ले जा मैं अब तुझे देखे बेना नहीं रह सकती रवी मैं अभी कहा तेरे बगार रह सकता हूं लेकिन आप तुफिकर मत कर बहुत जल्द आकर मैं तुम्हें वहां से ले जाओंगा चाहे कुछ भी हो जाए अच्छा अब बाबु बाई से कह दे ना कल चोटी गंगा के पुराने पुल पर आत्माराम का कतल हो जाएगा यह कुछी जगह है और मुझे यह क्यों लाए हो यह वह जगह है जा तुमारे जिन्दगी का सफर हमेशा मेशा के लिए खत्म हो जाता है के अब रहे हैं इत्ष्य जाए आ ट्रॉच आशा नहीं हो सकता आशा नहीं आशा नहीं मुझे छोड़के नहीं चाल शकते हैं नभी साब आपने सारे काम बड़ी सफाई और चालाकी से अंजाम दिये हैं लेकिन जब तक आत्माराम के बेटे को फासे ही और आर्थी की शादी मेरे बेटे सूरज से नहीं हो जाती मैं आपकी माँ को अजाद नहीं कर सकता मैं जानता था, मैं जानता था कि आपकी दिमाग का साफ यही जहर उग लेगा लेकिन अपनी याद दाश पे थोड़ा सजोर दीजिए कुछ दिन पहले एक कैब्रे डांसर पूनम काकत लोगा था और ये पूनम सूरज की खास दोस्ती और ये चिठ्थिया है जो पूनम ने पूरज को लिखी और इन चिठ्थों में यह भी लिखा है कि वो सूरज के बच् किया है कि उनम का खून उसने किया है यह यह सब जूट है बिल्कुल जूट है और यह जूट है आप साबित नहीं कर सकते हैं इसके इलावा इसकी जो ट्रू कॉपिस है ना वह जासूस रानी 009 के पास है और अगर आदे गंटे के अंदर-अंदर नहीवा ना पहुंचा तो यह सारे सबूत लेकर वह आई जी साब के पास पहुंचाएगी फिर हिंदुस्तान क्या पूरी दुनिया का कोई भी लॉयर कोई भी वकीर आजाए आपके बेटे को फासी के तक्ते से नहीं बचा सकता तो मैं भी तुम्हें आत्माराम के खून के इल्जाम में फासी पर दस करोड रुपया नहीं मिलेगा और दूसरी तरफ जासुस रानी 009 ने अगर ये कांगजात ये प्रूफ आई जी साब को दे दिये तो सूरज को पासी हो जाएगी अकलमंदी इसी में है कि अगर कुलारी आपके पाउँ पर नहीं गिरी है तो कम से कम पाउँ को तो कुला आज मैं आपको दस सेकंड देकर कहता हूँ कि फैसला कीजिए कि सूरज की जिंदगी दस करोड से जादा महेंगी है ये जादा सस्ती है नहीं नहीं मुझे एक सेकंड भी नहीं चाहिए दुनिया का बड़े से बड़ा खजाना मेरे बेटे के जिन्दी के जाला किमती नहीं है रवी साथ जबनादाशी अब फॉरण जाके इनकी मा को अज़ाद कीजे मुझे रवी वर्मा साथ ने आपके बेजा है उन्होंने कहा है कि पुनम के कतल के जो सारे सबूत आपके पास हैं आप उने ले कर आएजे साथ के बाफ कहा चले आप ठैरिये मैं अभी सारे सबूत लेकर आती हूं ये सब जूट है गलत है बखवा से दैग वो सारे सबूत मैंने खुद पैदा किये थे तिर्क एक लाकी शर्ट जीते के लिए जो मैंने रवी वर्मा के साथ लगाई थी लेकिन बेटे तेरी बात तुलेगा कौन कैसे थाबित करेगा कि सारे सबूत गलत अलकली है पुलिस तो तुझे खातल सब्जेगी ना तुम आँ मैं खबरदार जो आके बढ़े तो मेरे मौत का सामान तो तुम कर चुकी हो अब मैं फासी के भंदे पर चड़के मठ जाओं या तुम्हारे हाथों क्या फरक करता है मैं कहती है रुप जा अरे दूफ लड़की गोर से मेरी आँखों में देख क्या इनमें किसी कातिल की तैश्ट या किसी बेगुणा की खून की चीटे नजर आते हैं आकर किस बुणियात पर तुमने मुझे पूलू का तातिल आया है किस बुणियात पर उन सुबूतों की बुणियात पर जो मुझे तुम्हारे फ्लैक से मिले आरे इडियाट वो सारे सबूत जो तुम्हारे हाथ लगे मेरी वज़े से लगे उस रात कमरा नमबर 106 में वो चिटी मैंने जानबूच कर गिराई थी वो तमाम चिटीया और वो डायरी मैंने खुद अपने हाथों से लिकी खंजर जो पेटी की पीछे चुपा था मैंने ही वारा रखा था और जो बयान तुमने रिकॉर्ड किया वो मैंने अपने पूरे होश औहवास पर दिया क्योंकि उस रात जो शराब तुमने मुझे बिलाई वो शराब नहीं किसी की मौत का इल्जाम अपने सर पर लेने की वज़े क्या मैं जान सकती हूँ डाइडी ने मुझे जेब खर्च देना पर कर दो मुझे पैसे ओडाने की आदत थी मैं पाई-पाई का मौताच हो गया उसी वक्त मुझे हस्तिनापुर की राजकुमारी मिले जिसने मुझे तुम्हारी इन सब जूटी बातों को महमान जाओंगी यह सच है तुम्हारी सच्चाई का सबूत क्या है इसका सबूत है और एक ऐसा सबूत जिसके दिमाख और जिसके कलम को तुम ही नहीं सारी दुनिया सलाम करते है लेखक रवी वर्मा रवी वर्मा क्या रवी वर्मा ने मुझे हस्तिनापुर की राजकुमारी से मिलाया और उसने मुझे ये भी बताया कि पुनम का कातिल डूनने के लिए तुमका बना नमर 106 में जाओगी और अगर तुम्हे ये पता चले कि पुनम का कातिल मैं हो तो तुम खुद बाखुद मेरे पास चलियाओगी और ये साबित हुआ लेकिन इससे बड़ा सच ये है कि उसे एक लाख रुपे जीतने के चकर में मैं अपने दिल की बाजिया हार गया हार पी मैं सच मुष्ट तुम से प्यार करने लिए और इसका सबूत ये है कि आज तक मैं वो एक लाख रुपे लेने के लिए रवी वर्मा के पास नहीं है ओ माई गौड जिसे मैं भवान और अपने पिता के बाद इज़त के काबिल समझती थी उसी आदमी ने हम दोनों को अपने जान में फसा दिया सूरज रवी वर्मा ने पूनम की मौत का एर्दाम तुम्हें अपने सर पे लेने को कहा और उसी केस की चानबीन के लिए मुझे कहा कहीं इसका ये मत कब तो नहीं कि पूनम और मेरे पिता गातिल रवी वर्मा ही उसका मासून चेरा और इस खिनोनी साज़श को में बेनकाब करके रहूँगा नहीं सूरज जोश में आकर कानून को अपने हाथ में मत लो ये आरती चुकर तक तुम्हें खूनी समझती थी आज तुम्हारी मासूमियत की वज़े से तुम्हें चाहने लगी है और मैं तुम्हें खोनने नहीं चाहती अगर मेरे बेटे के जिसम पे खराश भी आए तुम्हें उस रवी वर्मा को दिनता नहीं चुड़ूगा नहीं वावु वह नहीं उसके खून से अपने हाथ गंदे करने की कोई जरूरत नहीं उसके माउत की तरकीव है मेरे पास जूट बोले हो तुम दुनिया का कोई भी शक्स किसी लड़की की महबत के खातिर खून का इल्जाम अपने सर भी ले सकता लेकिन मुझे ऐसा करने के लिए रवी वर्मा ने कहा था मिस्टर तुम एक शरीफ आद्मी पे लजाम लगा रहे हो वो शरीफ आद्मी नहीं है आजी साहब क्योंकि उसने एक नहीं दो दो खून किये हैं और उसमें से एक खून का सबूत ये तस्वीर है ठीक है ने ठीक इस्पेक्टर येस सर और एस्टिम चमना ताजी आप माप करना रवी साहब आपके घर बिना दावत के आना पड़ा बात क्या है इस्पेक्टर साहब मिश्टर रवी वर्मा हमारे पास आपके जिरफतारी का वारंट है मेरे बेटे के नाम गिरतारी का वारंट लेकिन किस चुड़ू है आपके बेटे ने खून किया है नहीं नहीं मेरा बेटा भला किसी का खून क्यों करेगा दवलत बुरी चीज है बहन जी और उससे भी बुरी चीज है लालच चायत खून करते वक्त रवी साब ये भूल गया है कि कलम के शाय से किसी बेकशूर के खून के धब्बे छुपाय नहीं जा सकते इनोंने आत्माराम जी का खून किया है क्या यहाँ और यह मैने ही कानून कहता है जिसके पास इनके कातिल होने के सारे सबूत मौजूद है रवी, यहीं सच है? बोल, बोलता क्यों नहीं? जूट की जवान नहीं होती बेहन जी इनकी खामोशी इनके कातिल होने का पक्का सबूत है वा बेटा वा यह सौरत ले एक उजरिम की पैसुखा जुटकी पर सिंदूर भी अपनी मांग में नहीं लगा आज उसी आरत के दावर को किजी के खूट से रंग दिया तो नहीं एक बाख की विश्वास और बलदान को ठोगा दिया चला जा चला जा बेगी जीओ, चला जा चला जा तभी बर्मा पर ये इल्जाम है कि उन्होंने दफ़ा 302 के तहट कैवरे डांसर पूनम और आत्मा राम सक्सेना का खून किया है और दफ़ा 420 के तहट सूरज को अपने जाल में फसा कर खून का अपराज उन पर डालने की कोशिश की है तुम कोई तीनों अपराज मन्सूर है जी नहीं ये राउनर तुम्हारा वकील कौन है ये राउनर सरकार की तरफ से वकील मैं हूँ मेरी अदाल से दर्खास्त है कि आज अचानक मेरे पाउं में चोट लग जाने की वज़े से श्री जमनादाश जी इस केस में मेरी मदद करें यू मे प्रोसीड थैंक ये ये राउनर ये राउनर मैं कुछ गवाँ पेश करना चाहता है और मेरा सबसे पहला गवाँ है मुल्जेम रवी वर्मा की मा देव की वर्मा 10 जून से लेकर 21 जून तक आप कहा थी देरे बेटे ने मुझे कुछ सथार पर छपा कर रगा था क्यों क्या आपको पता है कि दोनों खून जिनका इल्जाम इन पर है आपके बेटे पर उन्ही दिनों हुए थे जिस वक्त आपको घर से बाहर रखा गया था जी हाँ और इस बीच ये बंबई से बाहर में गये मुझे तो ये कहा गया था ये वह बाहर जा रहा है क्या आप आत्माराम जी को जानती है जी हाँ वो कैसे आदमी थे ये सदा एक तब देव था फिर आपके बेटे ने उनकी हत्या क्यों कि क्या वजे हो सकते है वजे है बेटा पाप नहीं जाएगा तो किस पर जाएगा एक दिर इसके बाप ने पैसे के लिए हम दोनों को छोड़ दिया और आज और के बेटे ने पैसे के लिए खूर कर दिया जो होता कि ऐसा बेटा पैदा होने से पहले मार जाता परबात लो ऐसा बेटा किसी को नहीं दे लिए कि इसाफ ने दे लिए बचो जी जिस रात रवी वर्मा ने तुम्हें तरकीब बताई उसी रात कैवेरे डांसर पूनम का खून हो गया जे आगे क्या हुआ फिर रवी वर्मा ने मुझे फोन करके ये बता कि मैं पूनम के होटल के कमरे में जाकर कुछ ऐसी चितिया चोड़ दू जिनसे आरती मुझे पूनम के मर्डर केस में तुम्हें फसाने की सारी तरकीब रवी वर्मा की थी जी एक स्ट्रॉंग क्यारक्टर की लड़की थी पूनम से तुम्हारी कहां और कम उलगात भी थी गॉल्डेन नाइट क्लब में जहां वो पहली रात नाच रहे थे वही राज जब तुम्हें उसका हाथ पकड़ा था और उसले तुम्हारे में पथपड़ मारा था मारा था है नहीं हाँ मारा था और तुमने यह चैलेंज किया था कि 24 गंटे के अंदर तुम उसे अपने प्रेम जान फसाओगा जी हां वो पसाने का रास्ता मैंने बताया था जी नहीं और तुम्हें भी मालूम था कि भाई बाराज उनकी रात को वो अपने कमरे में अकेली होगी हां और अपने बड़े केक के साथ वो तुम्हारे इंतजार कर रही है वो जी हां इसका मतलब यह हुआ कि वो तुम्हारे प्रेम जान में फस चुकी थ था हुआप करना चाहती थी लेकिन तुम उससे शादी नहीं करना चाहती थे क्योंकि तुम आरती से प्यार क्रने लगा था और तुमया यांअ करना चाहता हो गौनम तुम दोनों के बीच में रुकाट बंद रही थी और उस रुकाट को मिटाने के लिए तुम 12 जून की राग को उसके कमरे में गए और मुकापाते तुमने उसका खून कर दिया ये जूत है ये सच है यही कि पूनम के कातल का पुलीस को अभी तक कोई सुराक नहीं मिला है और हां इसने मुझे ये भी याद दिलवाया कि अपराधी अपराध किये हुए जगा पर एक बार जरूर जाता है और इस चानाक चासुसी राइटर ने चोड से तो कहा कि चोरी कर लो और पुलीस को युर विटनिश अगर सुटार्य है तो अश्चे हा इस सबसे पहले जब आप मुझे मिली तो आपने मजे मारने की थंकी दीथी जी हां और आपने पस्टॉल दिखा अगर मुझे क्या मांगा था आपका उतर Guess कि मैं आपके पीछे पागल थी और सुखे आपसे शादी करना चाहते था तो कि आप शादी के लिए मना कर सकती थी गर अब अब सोद्मृत कर लेंद में अब्सक्राइब आध्पराम झाय कोई भी खून बिना मकसद के किया जा सकता है जो दीजिए हां यह ना जी जी नहीं देट्स ऑल यूर उनर फून का मकसद भी था यूर और सबुद भी था क्योंकि मिस्टर रवी वर्मा बहुत अच्छी तरह जानते थे कि आर्थी सूरश से मुभबत नहीं बलकि मुभबत का नाटक कर रही थी असल में वो रवी वर्मा के लिए पागल थी उनके लिए दीवानी थी और रवी वर्मा जब भी चाहते उससे शादी कर सकते थे लेकिन आर्थी से शादी करने से रवी वर्मा को आत्माराम की सिर्फ आदी दौलत मिल सकती थी वो भी आत्माराम के मौत के बाद लेकिन अगर आत्माराम का खून हो जाता और उसके इल्जाम में उनका बेटा वीकी फासी पर चड़ जाता तो रवी वर्मा को सारी दौलत मिल सकती थी खुन का मकसद था अत्माराम की सारी दौलत हासिल करने का लालच और खुन का सबूत खुन का सबूत ये तज़ूरे है मिलॉर्ट और ये तज़ूरे चिला चिला कर कह रही है कि रवी वर्मा ने दिन के उजाले में एक नियत थे और शरीफ इन्सान पर गोलिया बरसा दी अत्माराम के हत्या कर दी और उसकी लाश को नीचे पानी में गिराकर उसका नामु निशान तक मिटा दी अगर आएंदा ऐसी नारे बादी की गई तो सबको अदालत कल दक के लिए मुंत्री की जाती है विकी से को कल तीन बज़ी ऑगे क्या कहा उसने उसने कहा विकी से कहो कल तीन बज़ी यूरानर मैं अदालत को एक टेप सुनाना चाहूंगा आया अबजेक्ट यूरानर टेप की गई बातचीत को सबूत नहीं माना जा सकता सबूत तो मुल्जिम के बियान को भी नहीं मान जाता लेकिन फिर भी उसको अपनी सफाई में बोलने का मौका दिया जाता है और वही मौका मैं अदालत से चाहता हूं इजाज़त है कि इस सारे मामले के जड़ जो है वह दस करोड़ रुपया है जोसरी चिमरलांज जी ने सिंगापूर से रिजर्व बैंक के थ्रू आत्माराम जी को दे जाता है और जेसे भाव भाय जमनाजाज जी को इस बात का पता चला उनके मुझे पानिया नहीं लग गया वह सपने द आडर आडर और और इस बात का सबूत है कि टेप जिसमें बाबु भाई और जमनादास उस तीस रादमी से मिलने के तो सटेल के कमरे में और उस तीस रादमी ने कहा आई तश्रीव रखिए आप आप आपना प्लान तेजर कर लिए अब यह चाहते हैं कि दस करोड़ रुप यह जूट है यह सब जूट है यह आदमी मुझे फसाना चाहता है बाबु भई आप बैट चाहिए मैं नहीं बैट हूँगा मैं कुछ कहना चाहता हूँ जो कुछ भी कहना हो मिक्निस बाक्स में अगर कहो मैं गीता बेहाद रखे खसम खाता हूँ कि जो कुछ कहूँगा सच कहूँगा और सच के सिवा कुछ नहीं कहूँगा और सच यह है जजज साहब कि यह रवी वर्मा एक बहुत खतरनाक आदमी है इसका दिमाग आदमी का नहीं एक शेतान का है पहले इसने मेरे बेटे सूर प्राइब करके एक जूटी कहानी बनाई या मैंने कभी किसी के दस करोड लेने की कोशिश की ना कभी किसी ध Cry को इसकाम के लिए रखा पहस मैंने गीता पे हाथ रखके कसम खाई है सच कहरा हूँ मैं गीता पे हाथ रखके कसम खाने वाला एक आदमी यहां मौझूद है जो यह कहता है कि आप दोनों ने उसे 11 रुपए देने का वादा किया था और एक लाख रुपए डॉंच दिया था वो आदमी बयान नहीं देगा क्यों नहीं देगा वो बयान दे ही नहीं सकते क्योंकि वो जानता है कि अगर उसने बयान दे दिया तो वो खुद भी फस जाएगा और वो फसना नहीं चाता इसलिए उसने अपना गला खराब कर लिया था कि आपको कैसे मालूम कि उसके अपना खराप कर ले था कि अ दूर दीन तुम्हारे पास कोई सबूत या गवाह है कि वकील जम नादाशी जो उसक्त होटल के गमरे मेरे साथ ये साथ इनके सामने हुआ है लेकिन हमें नहीं पता था कि हमारी आवादे टेप कर रहे हैं इसका मतलब यह हुआ कि ये टेप सच है इसमें हर बात सच है और इसमें आवाजे जो हैं वो आप दोनों की हैं और आप दोनों मिलकर आत्माराम जी के दस करोर रुपए ले लेना चाहते थे रही और क्यों हाँ अम प्र दोबारा कि भजाते के खुश हम एक और हमें में जीक सदा नहीं थे यह अगर जरूरत पड़ी तो उस राइटर की जिन्दगी की किताब का आखरी पन्ना मैं लिखूंगा मैं योर आनर ये मुकदमा दस करोड का नहीं है ये मुकदमा है खून का चारसो बीसी का ये टेप ये टेप जिसमें रवी वर्मा ने अपनी आवाज बदल कर बात किये उनकी चारसो बीसी का सबूत है और ये तस्विरे उनके कातिल होने का मैं अदालत से प्रार्थना करूंगा कि इस केस को बेकार बातों में उल्चाने के बजाए अगर रवी वर्मा के पास अपनी सफाई में कोई ठोस सबूत हो तो वो पेश किया जाए योरणर आत्मारमजी की मौत नहीं हुए है वो जिन्दा है ये दगवास तरा सर दोका दे राजया साब आरणर आर आरर मुझे दगवास कहने वाले शायद ये समझ कर बहुत खूश हो रहे थे क्या अत्मारमजी की मौत हो चाए क्योंकि हकिकत में उचाते थे कि रवी साब, रवी साब, रवी साब, विकी, पापावा नहीं है, आ गए, पता नहीं, सुभा तो वहीं थे, मैंने उन्हें तीन बचे अधालत मैने को भी कह था, विकी, पापा जिन्दा है क्या, हाँ, जिन्दा है, यो रानार कुछ देर पहले आपने टेप पर एक नाटक सु रहा है, इन दोनों ने मिलकर, मतलब रवी वर्मा और विकी ने मिलकर आत्माराम का खुन किया, और अब यह ऐसा ड्रामा दिखा रहे है, जैसे के आत्माराम अभी भी जिन्दा है, जजज सहाब, मैं सच कह रहा हूँ, जो कुछ भी कहना हो, विक्टिस बाक्स में आकर कहो, जज सहाब, मुझे एक दिन सरकारी वकीर जमनादास मिले, और मुझे अपने गाड़ी में बिठा कर बोले के, मेरे पिता आत्माराम जी का खुन हो गया है, मुझे तो पता बे नी था कि पापा का खुन हो गया है, और उनसे मैंने पूछा, जमनादास जी वो कौन हो सकता है उसको तो हम ढूंडी लेंगे, लेकिन तब तक तुम्हे छुपकर रहना होगा, अगर तुम गिरफतार हो गये, तो आत्माराम जी के खुन का हम बदला नहीं ले पाएंगे, और इन्होंने मुझे घर में छुपा दिया, जहां एक रात ये आए, और मुसे कहने लगे कि मेर मैं मिस्टर रवी वर्मा, मैं मिस्टर रवी वर्मा, मेरे बाप को मौत की नीम सुला कर तुम चैन की नीम ही सुचते हैं, आज मैं अपने बाप के कातल को जिन्दा नहीं चुड़ूँगा पारूत का ये खेलाना तेरे हाथ महीं सही, लेकिन तेरी माथ मेरे हाथ लिखी है, शड़ा पनकाम रिपनी पाजी, पेदा जी आप जिन्दा है? हाँ बेटे, जिन्दा हूँ लेकिन आपका कातल समझ कर पॉलिस मेरी तलाश कर रही है, आप जिन्दा होते हैं भी, अब तक हामोश थे? देखो बेटे, तरसल तुम भी मेरी तरह रवी सहाब के शत्रंज के एक महरे हो मैं भी आपकी तरह शत्र, मैं कुछ समझा नहीं हूँ जिस तरह कस्तुरी की खोज में बेकसूर, फिर उनको अपनी जान देनी पड़ती है, उसी तरह बाबु भाई के प्लान के मुताबिक आत्मराम जी का मरना बहुत ज़रूरी था प्लान? कैसा प्लान? उन्होंने मेरी माँ को किटनेफ किया और मुझसे एक प्लान बनवा और उस प्लान के मुताबिक मुझे आत्मराम जी को उस ब्रिज पर ले जाना था जहां पर पहले से ही जमनादास टाक लगाए खड़ा था और वहां पर मैंने इंपर गोलियां बरसाई नकली और उस दिन से मैं इसी जगापर हूँ रभी साब मैंने आपको अकाला समझा मुझे माफ करतीजिए क्या कहानी बनाई है अगर आत्मराम जी जिन्दा थे तो तुम उन्हें पुलीस के पास क्यों ने ले गए इस तो मारी बेगुनाई थाबित हो जाती क्योंके उनकी जान को खत्रा था जट साब तुम जानते दे कि तुमारी बेहन आरती अपने पिता के गायब हो जाने से कितनी परिशान है तुमने उसे बताया कि वो जिन्दा है और सुरक्षित है बोलो बोलो जवाब दो क्योंके क्योंकि रवी साब ने मना किया था मतलब आप रवी साब के इशारों पर नाचते हैं वही करते हैं जो रवी साब कहते हैं और अदालत में बयान देते हैं कि ये सब कुछ मैं आपसे करवाता रहा हूं आपने रवी साब के सेक्रेटरी से महबत की उसके लिए अपने बाप को जान से मार डालने की धंकी थी आत्माराम जी का खुन होने के बाद बहुत दिन तक कई छुपे रहे और उसके बाद रवी साब के कहने पर भागते भागते आये और कहने लगे कि वो कई दिखाई नहीं दे रहे अरे वह जब कि असलियत यह है योर अनर कि दोनों ने मिलकर बहुत पहले ही आत्माराम जी का खुन किया है योर अनर रवी वर्मा को समझा दिया जाए कि यह आदालत है आदालत कोई नाटक का स्टेज नहीं यह वो अपने जासु सी कानिया सुना कर लोगों का वक्त बर्बात कर रहे है अगर इनके पास इन तस्वीरों के खिलाब कोई ठोच सबुद हो तो पेश किया जाए वरना शराफत से अपना गुना कबूल किया जाए तेंक यू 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 आनर तुमको इन तस्वीरों के बारे में कुछ कहना है यू यू आनर ये तस्वीरे इस बात का गवा है कि आदपरमजी और मेरे इलावा कोई इतिसरा आदमी और था जो चुप-चाप खड़ा वहाँ, कतल को देख रहा था, तस्वीरे ले रहा था या तो आतरामजी का दुश्मन था, जो उनकी मौट से फायदा उठाना चाहता था या तो मेरा दुश्मन था, जो तस्वीरे लेकर मुझे ब्लैक मेल करना चाहता था जो कोई वो किस आदमी था वो एक गुरा आदमी था योर ओनर ये तस्वीरे मेरे काबिल दोस्ट चमनादास जी ने खुद पुलिस को दिखी योर ओनर ये फोटो मैंने नहीं खीचे हैं ये किसी ने मुझे पोस्ट से भेजे थे जो मेने पुलिस को दे दिये योर ओनर जिस वक्त तस्वीरे ली जा रही थी एक फोटोग्राफ मेरे सेक्रेटरी ने भी लिया था और उस फोटोग्राफ में मेरे और आत्मारम जी के लावा काफी दूरी पर हाथ में कैमरा लिये हुए हमारी फोटो किसते हुए साफ नजर आते हैं जमनादास जी इसका मतलब यह हुआ कि यह वहाँ पर मौजूद थे और आत्मारम जी काफूनों जो देख रहे थे लेकिन खूनों के बाद पुली स्टेशन नहीं गए योरानर सारी दुनिया जानती है कि कुछ जालसाज अलग-अलग फोटो को मिला कर एक फोटो बना लेते हैं मेरे काबिल दोस्त अदालत को यह बताना चाहरा है कि इन्होंने जो तस्वीरे खीची है वो असली है और जो तस्वीरे हमने खीची है वो नकली है बात बड़ी सीदी सी है तस्वीरे नकली है तस्वीरे असली है तो सभी असली है यह जूटी तस्वीरों को पुली स्टेश तो यह मुकदमा जूटा है और अगर यह मुकदमा जूटा है तो मैं आदलत से दर्खास करूंगा कि मुझ पर आत्माराम के लगाए खून के इल्जाम वापस ले लिए जाए और मुझे बाइज़त रिहा किया जाए इन्हें रिहा नहीं किया जा सकता यूर आनर क्योंकि सफाई के बारे में तुम्हें कुछ कहना है पूनम भूण के सिलसले में मैं इंस्पेकटर दाते से कुछ सवालात करने की इजाज़त चाहूंगा इजाज़त है तुमने अदालत में जो कुछ भी कहा है क्या वो सच है? हाँ वो बिल्कुल सच है पापा को मैंने अपनी आगों से देखा है आपको कैसे पता चला कि पूनम के खून के सबूत आरती के पास है? मुझे आपने ही फोन किया था किस तारीक को? बाइज जून को कितने बजे? चार बजे आपको फोन पे क्या क्या कहा कहा था? यही कि मैं रवी वर्मा बोल वा हूँ आरती से जाकर कहिए कि सूरज के खिलाफ जो सारे सबूत है उन्हें ले जाकर आईज जी साब को दे दे उससे पहले कभी आप मुझे मिले थे? या आपने मुझे कभी बात की थी? यह नहीं यानि कि कोई भी आदमी आपको रवी वर्मा के नाम से फोन कर सकता था और आप यह नहीं पचान सकते थे जरूरत से ज्यादा दिल्चस्पी दिखाई है अब सवाल यह पैदा होता है कि आदमी कौन है जो सूरज को पकड़वाना चाहता है फसाना चाहता है क्योंकि यह खून सूरज ने किया ही नहीं है यह आप कैसे कह सकते हैं कि यह खून सूरज ने नहीं किया इस पोस्ट मॉर्टम के रिपोर्ट से साफ जाहिर है कि पूनम का बलादकार हुआ था और उसके बाद उसका पून एक तरफ पुलिस सूरज की डायरी और खतों में विश्वास करका ये मानती है कि पूनम सूरज से बेहत प्यार किया करती थी और उसे बार बार अकेले में मिला करती थी और उसके बच्चे के मा बनने वाली थी और दूसरी तरफ पुलिस ये मानती है कि सूरज पुनम का बलादकार करेगा मेरी समझ में ये नहीं आता है कि जो चीज प्यार से मिले उसे जबरदस्ती करने की ज़रूत नहीं पड़ती और वैसे भी जो प्लान करके किसी का मर्डर करने जाए वो अपने साथ चाकू या रिवालवर लेका जाते हैं केक काटने वाली चुई का इस्तमाल वही किया करते है जो बलाकार से बचना चाहें या बलाकार करना चाहें मेरे ख्याल से और उनर सूरज को ना तो जबरदस्ती करने के जरूरत थी और ना ही पूनम को अपने आपको बचाने के जरूरत थी पूनम का खूनी वही है जिसने उसकी इज़त लुटी उसका बलादकार किया और उसके बाद उसका खून किया और वो आदमी किसी भी सूरत में सूरज नहीं हो सकता रवी साथ, आपने मेरे बेटे को बचाया, आपका हैसान मैं कभी नहीं भूलूगा थेंक यू, थेंक यू, थेंक यू, वही मुच्च सा आपके बारे में बुरा सोचने की माफी चाहता हूँ जमनादास को कहीं देखा? मैंने सब जगे देख लिया रहा होगा अच्छा जलो लाइटर कहीं मैं वहां तो ही भूला मैं रूम नमबर तु याथ है न? एक सुच्छे, भाई मैं चांदी थे तुम से रूरा होगी बेरे चानम दिन पर तुम मेरा दिल नहीं दूर सकते पर दूरा है आलाव यूरी शुरीच तुले तु हाँ तुमारी जवानी कादा जो बरसों से तुमारे हुसन के आग मे चल रहा है लेकिन किसमत ने आज मोखा दिया क्योडी गनदी एए तुर दे मुझे एए बचाल नहीं आदे मुझे आदे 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 पर पर सकते आदे Cyaaayy, Cyaaayy! Garnıyım, Cyaaay! Kaminin! Aaaaah! एक दिन इसी अदालत में रवी वर्मा ने एक कहानी सुना कर सूरज महता को पूनम का खुनी ठेराने की कोशिश की थी और अब दूसरी कहानी सुना कर सूरज महता को बेगुना साबित करने की कोशिश कर रहे है इन दोनों कहानियों के लिए उन्हें कितनी रिश्वत मिली ये तो सिर्फ रवी वर्मा ही जान सकते हैं लेकिन मैं इतना जरूर जानता हूँ कि पूनम का खुनी सूरज महता नहीं है तो खुनी रवी वर्मा है रवी वर्मा हर रात उस नाइट क्लब में जाते थे पूनम का डांस देखते थे लेकिन अफसोस की बात यह है यूर अनर कि पूनम किसी और से प्यार करती थे और जो चीज प्यार से नहीं मिलती लोग उसे छिनना चाहते है और एक राइटर होने के नाते रवी वर्मा हर खुबसूरत चीज से प्यार करते है मैं हर खुबसूरत चीज से प्यार जरूर करता हूँ लेकिन उसका बलातकार नहीं कर सकता यूर अनर अगर मैंने पुनम का बलादकार किया होता तो उसका खून भी करता और अगर मैंने उसका खून किया होता तो मैं सूरज को बेगुना साबित करने के कोशिश नहीं करता उसके खिलाब हिकते के होँए सबूत जो मेरे पास आर्ती लेकर आई थी मैं उसी वक्त जाकर पुली सटेशन में दे देता लेकिन मैंने आर्ती को भी पुली सटेशन में जाने से रोक लिया उसंदीन नहीं पहुझ जा लेकिन कुछ दिन बात तो पहुझ जा है इंस्पेक्टर दाते को फोन किया कि वो आर्थी से मिलकर सबूत ले ले यूर अनर ये फोन भी मैंने नहीं किया अगर मुझे फोन करना होता तो मैं आर्थी को करता क्यूंकि वो मेरी आवास को पहचानती है लेकिन ये फोन इंस्पेक्टर साथ को किया गया है जो मेरी आवास कि पूनम का खून आप ने किया है और अगर तुम साबित ना कर सकता हो तो मुझे पर लगाए हुए सब इल्जामों की सजा में भुगतने के लिए तैयार हो जाओं आल राइट आई गिव यू थे मिनिट्स यूर ऑनर इससे पहले मैं कुछ सवालाद अपने काबल दोस्ते करना चाहूंगा मैं ऐसे आदमे के बेकार सवालों का जवाब देने के लिए तैयार नहीं हूँ जो खुद खुन करके दूसरों को फुनी ठेराता है मैरे सवालों का जवाब देने से इंकार करके मेरे काबल दोस्ती मेरे शक को यकी में बदल दिया है सकता सनुर्ट है और इस यकीन की वज़ए 5 बाते ही पहली बात किस रात क्योंनि का कितल हुंई उस रात मेरे काइल दोस्त उस näइफ क्लब में मौजूद है तुम भी वहां मौजूद थे योरॉनर सरकारी वकील ने तुम भी कहकर इस बात का इक्रार कर लिया है कि कटल की रात ये भी वहां मौजूद थे और दूसरी बात ती के बहुत सूरज के खिलाफ सबूत है ये सिर्फ पांच आदमी जानते थे सूरज, बाबुभाई, आरती, मैं और दमनादास इसमें से एक आदमी ने अपने आपको बचाने के लिए 22 तारीक की शाम को चार बजे सूरज को भसाने के लिए इंस्पेक्टर साब को फोन किया अब सवाल ये उड़ता है कि इन पांच में से वो एक कौन है सूरज, अपने आपको नहीं पसाएगा, बाबुभाई अपने बेटे को नहीं पसाएगे आरती और मैं अगर उसे पसाना चाहते तो बहुत पहले पसा देते है हो सकता है आपके दिमाग में सूरज को फसाने का ख्याल, बाबुभाई से सूदा करने के बाद आया हो कैसा सूर, वो तुमारी मा को आजाध कर दे और तूम उनके बेटे को ये जूट है, मैंने सको और ञी। हमिए ये सच है, सॉदा मैंने सामने हुआ है और उसके बाद मैं खुद तुम्हें कार में बिठा कर तुमारी मा को आजाध कर आने ले ले गया थैंक यू वकील साथ मैं आपसे यही कहलवाना चाहता था इस पॉइंट को नोट किया जाए और उनर वकील साथ खुद मुझे अपने गारे में बिठा कि मेरी माँ के पास ले गए क्यूंकि से ले जानते थे किड्नाप करने के बाद मेरी माँ को का रखा गया है कातिल ने सोचा कि मुझमर बावु भाय में सुधा हो जाने के बाद सूरत सार सार छूड़ जाएगा और कातिल पकड़ा जाएगा इसलिए जब मुझे मेरी माँ के पास ले जा रहे थे यह तो उन्होंने ड्राइवर से कहा ड्राइवर काड़ी रोको मैं अभी सिग्रेट ले सिग्रेट लेने कहा गए सिग्रेट का पैकर तु मेरे पास रहता है और साहब का सिग्रेट तु मैं ही लेकर आता हूं कितने बज़े हैं चार बज़े हैं सब खुनी ने ठीक चार बज़े इंस्पेक्टर दाते को फोन किया और इस बात की गवाही जमनादास का ड्राइवर देने के लिए तर यार रहे हैं सब यह लाइटर तु में खासे मिला यह लाइटर आप पूनम की लाश के पास छोड़ाए थी जमनादास हराम ज़ादे पेरे बेटे को भसाना चाहता था हैंस आप हैंस आप हैंस आप हैंस आप हैंस दाहिन एक धूल करो या दस सजा तो एक हुदी है अगर किसी ने हिलने की कोशिश की तो फूनम की तरह इसे भी उडादूंगा आथी सुनो इस वक्त इसके सर पे खून सवार है जैसे है कहता है वैसे करो जाओ इसके साथ आपने आर्थी को ऐसा क्यों कहा कि उसके साथ यही हमें आत्माराम तत पहुंचाएगा चलो इसका पीचा करें पुट्टे ने साइन किया नहीं किया लिगया उसे हेलिकॉप्टर उपर तयार है आप अंदर वाइटिये चलो जली पुलीस हमारे पीचे है खयाल रखना है चलो जैजी बचुल करे फुम है तरह में आप सुराट चुम है आप में आपयो आप है रचलो जैएड़ एड़ोई छूपना है खिर भीच आप में आप जैएड़ापन आप इसकाएडन आप पीच, इसकाएड़़गे JAAAAAA AAAAAAAj!!! Haa! haya danny uy hey और भाव को अाहुंग सुष ऐाव हुआ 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 है हुआ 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 है हुआ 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 हु तड़ी! तोड़ी! तोड़ी! प्थरो प्रह Fuel! नआएएएएए रेख्स, आरेख्स!! तो कि अजिए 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 एंग! झारीश आख़! वे वे वेचेश कपना भाषर फस्त है रवी, देटे मुझे माफ करते, मेरे तुझे गलस सेचा, आज मुझे तुझ पर गर्व है मा अगर तुझे सच मुझ गर्व है तो अपनी मांग में सिंदूर है रवी, कहीं साल तो देख रहा हूं कि तुम्हारी मांग सुनी पड़ी है सब कुछ जान गया हूं मा, कि मेरे पिता जी बहुत अच्छे और नेक इंसान है लेखे, वहें कहा है तुम्हारे पीछे अरे तुम्हारे थेरिये, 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 अभी दो दो सवाल पूछना बाकी है सूरज, पहले तुम अरे बुणा ना पहले तुम अरे यार यार यह पहले तुम पहले तुम के चकर में कई पबलिक नहीं निकल जाए इसलिए मैं पूछता हूं पहला सवाल यह है कि सर आपने कोट में यह चैलेंज किया था कि आप गातल को तीन मिनिट के अंदर बेनकाप कर दूएंगे अगर आप ना काम होते तुम मेरे प्लान का पन्ना सूरज जो आखरी पन्ना था वो तो कोट में खत्म होना था और प्लान के मुताविक मैंने जान बुचकर अपने आपको निकार ठेराया ताकर मुझे रिम खुद चलकर कोट में आये सुआया और सर दूसरा क्वेच्चन ये है कि वो जो लाइटर आपके पास था वो पुलीस को पूनम के कमरे से कर नहीं मिला तो आपके बास कर से आए जमनादास जी वो लाइटर जब सिग्रेट लेने गए तो गाड़ी में फूल गए वो मैंने उठा लिया उन्हें यह याद रहा कि वो लाइटर खो बैटे हैं लेकिन कहां खो बैटे हैं वो उन्हें मालूम नहीं था इसलिए वहां पकड़े गए वो अपने पापों का प्राइस चित करने के लिए बाबु भाई और चमनलाल ने अपने आपको कानून के हावाले कर दिया हुक्म हो तो पूछना एक सवाल है हाँ जी शोक से पूछीए क्या सवाल है आपकाрь सवाल का आपके तूंगा में तूंगा जवाद नमस्ते जीं कहीं क्या हान चाल है तूंद पूछना इताहर है हुआ पूग्स करणा जयता तूंगा लूग्स मुश्स मुश्स रिए झाल झाल